रुहानिय दे मजासमें हल्त पल्त दे रख्या का तान श्री गुरु ग्रंत सहर पात्षाज दी पावन पवित्रबार कहा विच। हाजरीन गुरु की प्यारी, गुरु की स्वारी, गुरु खालसा साथ संगत जीयो। वडपागे हो तंतादे जोग हो जो आवजी गुरु चरनादे विच जुड करके अम्रत रूप बाणी आसा की वारदे कीरतन तते शवद दी विचार नू सर्वन करके जीवन दियां कडियां उस्वासा नू सफलें बनावन दाजादन कर दे हो। बड़े प्रेम सहत आप जीयां ने गुरु के कीरतनियां पासों आसा की वारदे शवद कीरतन सर्वन की तेहान। उपरंत अम्रत वेले जो पावन तखतां ती सुभाए मन होकर की तन साहिव श्री गुरु ग्रंद से पत्ष जीयां ने। सड़े जीवादे पले हैता पावन मुखवाक दी दात बक्षिश केती। अम्रत वेले आये हुए पावन मुखवाक दी विचार करन दे लिया पास सारे जुड़ बैठे हां। पले आमरदास गुन तेरे तेरी उपमा तोहे बन आवे है। ऐसे दीन दयाल पात्ष तान शरी गुरु अमरदास सह्व जी। साथगुराज दी पावन रसनातों उचारन कीती हुई रामकली राग दे विच अनांद सह्व दी बाने दे विचों आजदा ये पावन मुखवाक है। अनांद सह्व दी बाने गुरु के सेखदा कोई भी कारज हुए ओ अनांद सह्व दी बाने तो बिना संपूर नहीं। सहज पाठ करिए, अखंड पढ़ सह्व करिए, नितनेम है, खुशी दा समा होवे, गमी दा समा होवे, कोई भी कारज है, ओ अनांद सह्व दी बाने तो बिना संपूर नहीं। तान श्री गुरु गोबन संप सहव पात्शाजी, अनांद पूर सहव दी तर्तीते, सिख संगतानु पावन उपदेश देकरके निहाल करदे, अकाल उपुर्क परमेशर नल जोड़ दे। एक गुरु का सिख चलकर की आया, वड़े पोले सुब आधा सी, सद्गुरु पात्शाजी नुँ बेंती कर लगा कि सद्गुरु पात्शाजी किरपा करो, जीवन अंदर अनांद बन जावे, जीवन अंदर खेडा आजावे, आत्मक अनांद सिदीवी बनेया रहे, संसार सागर नु उतर सकिये, चनम मरन तो मुक्तो जाईए, ऐसी कोई रहमत बक्षिश करो, सद्गुरु पात्शाजी कैने लगे पाई, वाहे गुरु दा नाम जहाज रूपी है, जीड़ा एदी आस्री होके रिंद, तान मान तान सब सौप गुरु को होकम मन्य पाईए, गुरु नु समर्पन होके रिंद, राग द्वैख नी रखद, और इस संसार नु असात्त ते ब्रह्मनु सात्कर की जानद है, स्वास्वास स्वाहिगुरु परमेश्रदा नाम समर्द है, गौ गुरीबनु पाल्द है, वे संसार सागर तो तर जन्द है, जीवण मुक तो जन्द है, को दी जीवण अंदर आनांद बनेया रिंद है, पर पात्षा कैने लगे, फिर भी गुरुबानी दा पाठ करना, गुरुबानी दी संत्या लेनी, गुरुबानी दी अर्थ बोधनु समझना सेखली बहुत जुरूरी है, कैन लगा, जी मैं कोई बहुता पड़िया लिखिया नहीं, बहुता कुझ नहीं जानदा, पात्षा कैन लगे पाई तान है, तेरा जीवन तान है, जे तेरा माने ना तो उपर उठ गया है, माने ना विच खचत नहीं, पर फिर भी तुँ गुरुबानी दी संथेया प्राप्त कर, एदे अर्थ बोधनु समझना कर, गुरुबानी दा ग्यान होना बहुत जुरूरी है, एक केवल पात्शाय जेने ओ सिखनु यवपदेश निदृता, सब्सारे शार्या लिवपदेश है, प्रथाए साखी महापुर्ख बोल दे संजी सगल जहान ने, इसाड़े सारयां दे प्रथाई उपदेश है पात्षाजीदा हर सेखनू गुरुबानी दी संथिया लेनी बाउत जुरूरी है गुरुबानी दी अर्थ बोदनू समझना बाउत जुरूरी है अज पाविया पा नेतनेम दी बानी पड़ देयां जा कईवरी वेख देयां कि जदो असुखमनी सहव दी जाव चल देने उदुस देख देयां सरवन कर देयां बाउत जादा सदियां गल्तियां विश्राम सही नहीं देना हुंदा उचारन बड़ा गल्त इस करके गुर्वानी दी संथया गुरू प्यारवारें जुरूर प्रापत करो सद्गुरु पात्षा जी कैन लगे पाई गुरुबानी दी संथया जुरूर जिड़ी है उलेना कर इदे अर्थ बोध नु समझना कर एक सिख दी डूटी ला देती इनु गुरुबानी दी संथया देनी हैं। ते अरमता वाली पंकती पड़ी अनांद पहा, मेरी माए सत्गुरु मैं पाया। पाय से नु संथया देन दी। कि पायों सेख दी संथया किथो तक पहुंची। कहने लगा जी राम कली राग दी संथया कर रहा सी ते जदो अनांद सेख दी बानी अराम होई। ते ओ पहली पंकती पड़की चला गया, मुड़के नहीं आया। पात्षा कहल लगे बलाओ। उसेख नु बलाया। सेख चला की आया। पुछिय पही। राम कली राग दी संथया तेरी अराम होई। अनांद बानी तो अगे तू एक पंकती पड़की दुबारा संथया करन वास्ते क्यों नहीं गया। क्या लगा सदगुरु पात्षा जी। जदो पोख लगी होवे। वो दो पोजन शकीद है। ते जदो पोजन शकीए। पेट पर जाए, राज जाए, फर होर बहुता पोजन नहीं शकीदा। त्रिपत हो जाए दा शक के। ते पात्षा एसे तरह अनंद सैव दी बानी पड़के। मेरा मन त्रिपत हो गया है मनु गुरु दी प्रापती होगी है। अनंद पया मेरी माए साथ गुरु मैं पाया। पात्षा हुन अग्गे होर पड़नु मेरा माननी करदा। पात्षा मैं तो नु पाले है। मेनु गुरु दी प्रापती होगी है। पात्षा ए दी ए प्रेम वेके बड़े परसान्नोय, बड़े खोशोय कैन लगे सिखा तू तान्न है। पर फिर वी गुरुवानी दी बाकी रेंदी संत्या भी जरूर पूरी कर गुरु सैव दा हुकम पाके ए नियके बाकी रेंदी संत्या जरियव पूरी कीती। अनंद सैव दी बानी तानिश्री गुरु अवरदास पात्षा जी दी पावन रसना तू चारन कीती हुए बानी है। जो सेख कोई भी कार्ज करे वो अनंद सैव दी बानी पड़के उपरांत गुरु चरना मिच अरदास कर रहे है। सुवाव। सद्गुरु पात्षा जी आज देस पावन उपदेश द्वारा सनू समझावना कर रेने। पावन शबदे नल जोडंदे लई। सुरतनो गुरु शबदनल जोडंदे लई। रसना दी कलिया नहेत आखना करिये जी सातना। सतनाम शिर्वारे गुरु साहिब जी। जेको सिख गुरु सेती सानमुख हो वै। अनांद सहब दी एक्किमी पावडी है। सदकुर पात्षाजी तनकुर अमर्दास पात्षाजी बक्षिश कररेने। सिख गुरु सेती सानमुख हो वै। जेकोई गुरु का सिख गुरु दी शर्ण विचाके गुरु दे समने सुरुख होना चौंद है। गुरु दी हजुरी विचाकर के गुरु दे सनमुखा के सुरुख होना चौंद है। ओवै तासानमुख सिख कोई जे अहो रहे गुर नाले। जे चौंद है के कुसी लुक्वैं पाप दे कारण मेरियां अखा गुरु दे समने नीविया ना होन। गुरु दे समने मेनू नीवी ना पानी पवे। तब फिर जीयो रहे गुर नाले। अपने हिर्दे दे विच अपने आत्मा दे विच उस वाही गुरु प्रमेश्र दा नाम वसा करके रखे। विच गुरु दे चरना नुव सावना करे। जिथे मर्जी विच रहे हैं क्योंकि उप्रमातमा सदा साड़े नाल है। उसाड़े चंगे माडे सारे कर्मानु वेख रहा मनुख जिड़ा करदे। कई वरे मनोख लोक्षव के पाप कर्म करदे की शायद मैनु कोई नी वेख रहा। पर गुरु तो शुपया नहीं रह सकता। कटकट के अंतर की जानत पले बुरे की पीर पशान। सद्गुरु पात्षव जी बक्षिश कर रहेने के कोई लुक्वे पाप दे कारणन सिख ए। मान विच रखे के मैनु गुरु दे सानम गुरु दी हजूरी विच आके अपनिया अखा नीमिया ना पानिया पैन अखा चुरानिया ना पैन। गुरु दे सदा हिर्दे दे विच वसाकर की रखना करे। गुर की चरन हिर्दे ते आई अंतर आतमे समाली। गुरु दे चरन सदा हिर्दे दे विच वसाकर की रखे। सदा गुर के चरन हिर्दे ते आई वसाकर की रखे। अंतर आतमे समाले अंतर आतमे गुरु दे चरना दी सबाल करे। आप छड सदा रहे परणे गुर बिन आवर न जाने कुई। आप छड सदा रहे परणे आपा पाव छड के गुरु दे आसरे होके रहना करे। परने तो पाव गुरु दा आसरा। गुर बिन आवर न जाने कोई आतमक सुख, आतमक अनांद देन वाला गुरु तो बिना दुज्या ना समझे। किसे दुज्य दा पाव ख्याल मन विच न लेउना करे कि किसे होर कुड मैनू आतमक खेडा, आतमक अनांद, आतमक सुख दी प्राप्ती हो जाएगी। केवल गुरु नू समझे, गुरु नू जाने कि मेरा गुरु मैनू आतमक अनांद देन वाला है, आतमक सुख देन वाला है, आतमक जीवन देन वाला मेरा गुरु है। गुरु तो बिना ओरना एदरुदर दोड़िया फिरे, अज हला तेई ने, कि मनोख गुरु दा दर्शड के इनसानना दे मगर दोड़िया फिर दे, जिनना दे आपने कोल सोख नहीं, जिनना दे आप जीवन अंदर आतमक अनांद खेडा नहीं बनेया, उन्ना कोलु ए बक शिष्प्राप्त नहीं हो सकती, आप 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 शड के, सदा गुरु दे आस्रे रहना करे, गुर बिन अवर ना जाना, कोई गुरु तो बिना होर दू जाना, किसे नू जाने, कह नानक सुनो संतो सो सिख सानम कोई, जीड गुरु का सिख ए पाव आप आप पाव शड के गुरु दे चरन हिरदे विच्व सौंद है, गुरु नो हि आतमक जीवन देन वाला, आतमक अनन्द, आतमक उख देन वाला मन दे, ओ सिख फिर सदा गुरु दी शरन विच गुरु दे सनमक गुरु दे उनसार होके रेंदे, पाई गोंदेने चर्ण वसाई हिर्दे विच तनु गुरु हर रायस बात्षाजी कीरत पुर सैवधी तरती तेन वास एक दिन पाई गोंदा ऐसा प्रेम बनेया गुरु चर्णांदे नाल सोर्तनों कुर चर्णांदल जोड़ेया ते इजडे चर्णने गुरु सैवधे पकड़े होयने एदर दवानदी समाबती होई लंगर प्रशाद त्यार होया तेर सोयेने आकी क्या कि सद्गुरु पात्षा लंगर त्यार है आकी शकना करो उनोदर पाई गोंदे ने गुरु के चर्ण पकड़े होयने दोवरी आया तेनवरी आके सेखने केया ते जोदो काफी लंबे समय बाद गुरु सैवधे लंगर विच आये ते पुछेया कैं लगे पाई गोंदा सादे चर्ण पकड़े बेठा सियसी किवे उठ दे ऐसी पा आवना बना के गुरु दे चर्ण हिर्दे विच वसा करके कहा नानक सुनों संतों हो ए गुरु दे प्यारें सुनों सो सिख सानमखोई ऐसा सेख गुरु नुप पाउदा है जिड़ा गुरु दे अनसारी होके विचरदा है जे को गुरती भी मुख होवै बेन साथ गुर मुखत ना पावै जिड़ा गुरु तो उल्ट चल दा है वे मुखों के चल दा है जिड़ा माया दे मौ विच बनने आपे है माया नल प्रीत पाई है गुरु नल प्रीत नहीं गुरु तो उल्ट है माया दे मौ विच फसेया माया नल प्रीत बनी है पदार्था नल प्रीत बनी होई है बेन सात्गुर मुक्त ना पावै, पात्षा केंदे बिना गुरु तो उस मनोख दी माया दे मोत बांदखला सी नी हो सकती, माया दे मोत ओ जीव मुक्त नी हो सकता जिदि प्रीत केवल माया नाला है, पदार्था नाला है, गुरु नल प्रीत नी बनी क्योंकि सात्गुरु पात्षा तान श्री गुरु ग्रंदस है पात्षा समरात ने जिदी प्रीत गुरु नल बन दी है ओ फिर माया दे मो तो मुक्तो जान दे पात्षा केंदे भी गुरु तो बिना ओ मनोखो जीव मुक्त नहीं हो सकदा पावे मुक्त ना हो रथै कोई पुछो हो बबेकिया जाए बबेकि विचारवान विचारवाना नो पुछ के वेखलवो के होर था ते जिन्ना मरजी कोई मनोख पठकलवे एदर ओदर जतन कर रवे उ माया दे बंदना तो मुक्त नहीं हो सकदा माया दे बंदना तो छोट नहीं सकदा पावे मुक्त ना होर थै कोई होर था तू जड़ा गुरू दा दर शड़के होर थावा ते पजिया फिर दा एदर ओदर के शायद मनोख पठकलवे मुक्त नहीं होनी माया दे बंदना तो मुक्त नहीं हो सकदा अनेक जूनी पारम आवे बेण सात गुर मुक्त ना पाई अनेका जूनिया मेंच परमद है क्योंके जेकर गुरू दी प्राप्ती नहीं होई गुरू दी शर्ण विच चलके नहीं आए गुरू दा उपदेश तारन ने कीता मान वेच नी वसाया उदी कमाई नी कीती मनोख फिर जड़ा आवा काउन दे चक्र विच प्यार इंद चिरासी लाख जूना दे विच पड़कदा फिर दे जीवन मिलदा जन मुंदा माउत हो जान दी ये फिर दूजी यूनी त्यार हो जान दी ये अनेक जून ने परम आव है अनेका जूनियां विच परम के होंदा है वेन सातगुर मोकत ना पाए ताहीं ते पात्साज ने कहने लख चौरासी जोन सबाई मानस को प्रभ दी वड़े आई ये मनोख दे वड़े आई मिली है कि उही सात संगत विच चलके आ सकदा है संगत मनोख कर सकदा है गुरु की सेवा मनोख कर सकदा है बानी पर सकदा है सिम्रन कर सकदा है गुरु की संगत विच जुड़दा है एक केवल मनोख दे हिसे आया है मानस को प्रवद दीवड आई इस पावडी ते जो नर चुका है सो आए जाए दुख पाएंदा पात्षा केंदे जिड़ा एदे तो ए पावडी जिड़ी मिलीया है एदे तो पैर थिड़क गया फिर आवा गाउन दा चकरों से तरह प्यार हिंदे पात्षा केंदे अनेका जो नियादे विच परमदा पड़कदा है जिनने देर मुनुखा जडमनों पाकरके जे गुरुदी प्रापती नहीं कीती गुरुदी शर्ण विच चलके नहीं आया ये मुकत नहीं ओ सकदा फिर ओ चकर विच उस्यत्रा प्यार हिंदा है फिर मुकत पाये लाघ चरनी सात गुरु साबद सुनाये ते जिनन ते गुरु साव रहमत कर देने अपना पावण उपदेश बक्षिश कर देने फिर ओ जी फिर मुक्त पाए लाग चरनी गुरु की चरनी लगदेने गुरु चरना मेंच जुड़देने फिर उन्नानों मुक्ती प्रापतु तुन दिया ओ मुक्तु तुन देने गुरु दी शर्नविच चालके ओन वाले जीडे गुरु द उप देश सुन देने वडपाके हो जो हर रोज गुरु सहव दी किरपा दे पातर बान के गुरु द उप देश सर्वन करन ली चालके उण देव साथ गुरु दी किरपा है नदर है सो सद्धगुरू पाध्थशाजी कहन दे जिड़े गुरू दी शरण मेंच जुड़ करके गुरू दा उपदेश सरवन करदेने गुरू सहिव जिन्नाथे रह्मत करके अपनी शरण अपनी संगत भग्ष के अपना पावन उपदेश दिन दे हान ओ जीव फिर गुर चर्णा न जुड़ करके मुक्ती नू पा लेंदेने माया दे बंदना तो मुक्त हो जान दे हान जनम मरन तो मुक्त हो जान दे हान कह नानक विचार देखो बेन सात गुर मुकत ना पाई नानक जी कहन दे हान कि ऐ जीव तो मुक्त ना पाई गुरू तो बिना ये माया तो मुक्त नी हो सकीगा माया दे बंदना तो जीव मुक्त नी हो सकता जिननों गुरू दी चर्ण प्राबत नी गुरू दा उपदेश नहीं मिलेया जिना गुरू दी चर्णा नहीं नल नहीं जुडेया इस गलती विचार करके देखना कर आवो हो सिख सात गुरु के प्यारे हो, गावो हो सची बानी, ओ बानी, जिस बानी द्वारा वाही गुरु प्रमेशर दा नवास हिरुआ, देविच बन जानता है, जिस बानी द्वारा जीवन अंदर आत्मक खेडा, आत्मक अननद बन जानता है, जड़े बानी आत्मक जीवन देन वाली है, ऐसी उस बानी नों गवना करो, आवो मिलके गाईए, आवो हो सिख सात गुरु के प्यारे हो, गावो हो सचे बानी, गावो हो सचे बानी, बानी ता गावो हो गुरु केरे, बानी आसर बानी, अम्रत बानी हर हर तेरी, अम्रत बानी हर हर तेरी, सोन सोन हो वै परम गात मेरी, सोन सोन हो वै परम गात मेरी, ऐसी बानी नू गवना करो, जड़ी बानी नू गाह करके परम गती दी प्रापती उनिये, परम पदवे दी प्रापती उनिये, जिस बानी नू पढ़ करके माया दे बंदना तो छुटन, जिस बानी नू पढ़ करके आतमक खेडा, आतमक अनन्द मिलना है, आतमक जीवन बख्ष दिया, ऐसी बानी नू गवना करो, बानी ता गावो गुरू केरी, बानी या सिर बानी, ये बानी, सारिया बानी दे विच्छो श्रोमनी बानी है, वेद बानी, साश्तर बानी, आदक जीवन बानी ने, उनना बानी दे विच्छो गुरू दिये श्रोमनी बानी है, सचि बानी पात्षाजिने सचा शब्ध जड़ी है, आवो सिक सतल गुरू के प्यारे और गावो सची बानी, सचा शब्ध जड़ी सची बानी शब्ध वरते आए, क्योकि संसार दे अंदर बड़े कच्छे पिले तुरे फिरदेनी, बढ़ियां बढ़ियां रचनावां करकर के बड़े ग्रंथ राचरेने, जिदे विचो ना आतम के जीवन मिलदा है, ना आतम के खेडा, ना आतम के अनन्द, जिन्नों पढ़ करके जीव मुक्त नहीं हो सगदा, जिन्नों पढ़ करके परंपद्वी दी प्रापत नहीं हो सग सची बानी पात्षा कें दे जड़े सारियां बानियां दे विच्छो श्रोमनी बानी तान श्री गुरु गुरंस पात्षा जी दे पुवित्र बानी गुरु साहव दे पात्षा बान दे उचारन कीती बानी ए बानी नू जड़ा है उनू गवना करो ए बानी सारियां चो श्र जेदे उते उनी बाक्शिशों जान दी है, जिनना त्यों करम करदे हिर्दे इतिना समानी उन्हादी हिर्दे दे विचे सची बानी जिडिया समा जान दी है, हिरदे विच समाज आंदिये पर जदो बानी पड़ देने वो हिरदे करके अंदरों जुड़के बानी पड़ देने पिर ए नहीं, कई वरी आपा वेक देयां, बानी पड़न बैठिये, ति बड़ी जल्दी जल्दी बानी पड़ देयां, मुख द्वारा ता बानी पड़ रेयां, पर हिर्दा नी पड़ रेयां, सुर्त दा टका नी बनेयां, ति जदो हिर्दे अंदरों जोड़के बानी पड बड़े प्यार देनाल उस बानीनू पड़न दा अनन्द हुंदा है। उस बानीनू पड़न देनाल अंदर सकून मिलदा है, सुख मिलदा है, सदीवी सुख, सदीवी अनन्द खेड़ा। गुरु प्यार वाली वापा के वरी वेखदेयां आईद दरबार दें अंदर जो वेखीद है कि अंदर कीर्तन हो रहे है, कथा वीचार हो रही है। ता प्यार वाली यां संगता कुरु चरना वे जुडिया हुई याने पर हाथ विच मुबाइल है, जा गुरु बानी दी पोथी है, एथे वी बैठके, ओ साड़ा होम बरक है, ओ सी कार बैठके करना है। उन्हों थे जदो एक पासे क्योंके गुरु दी हजोरीच एक वेले एक कार जो सगदा है, गुरुबानी दा कीर्तन है, कथा है, पाठ है। उन्हों एक पासे गुरुबानी दी कथा हो रही हो वे, गुरुबानी दा कीर्तन हो रहा वे, दुझे पासे यसी मुबाइल लेके बैठे हो ये, पोथी लेके बैठे हो ये, ना सुर्थ उद्र टेकी, ना सुर्थ उद्र जुडी, ना पल्यों उद्र कुछ पे आ, ना प्देश सर्वन करने के गुरू सेव की पावनों प्देश बक्षिष कर रहेने। सोजेव जे कहले, ऐसी जड़ी गुरु दी बाणी है, श्रोमनी बाणी, उन्नों गाउना करोजिना दे उत्ये, गुरु किरपा करदेंदे, कर्म करदे, नदर बक्षिश करदे, उन्ना दी हिरदेदे विच ए बानी समा जान्दी है। पड़न फड़े होयो सा काल पुरु कि वाही गुरु परमेशरनु फिर सदातियां देने सिमर्देने। उन्नु सिमर्दयां होया, उदा जड़ अम्रित मिर्तियु तो रैत करण वाला नाम जाला है, फिर उन्नु पीन्दे हाना। कह नानक सदा गावो, एह सची बानी। कह नानक सदा गावो, सदा गावो एह बानी नुँ, कह नानक सदा गावो एह सची बानी, एह जड़ी गुरु दी बानी है, एह सची बानी है, नुँ सदाई गावना करो, सदाई बानी पड़ देरो, सदाई सबानी नुँ गावना करो, अनांद लेना करो। सात्त गुरु बिना होर कच्ची है बाणी। गुरु तो बिना होर बाणी जडियो कच्ची है। बड़े-बड़े काव रा रूप राजकर के कवतावा राचराच के सनौदेने उस सारी कच्ची बाणी है। उदे विचों आत्मक जीवन दी प्रापती नहीं। उदे अंदर आत्मक अनांद नहीं। इस करके पाच्चा केंदे गुरु तो बिना होर जडियो कव रचना राचराच के। उदों बड़े सन गुरु सैव दे वेले पिल्लु, कान्ना, छजु, हसायने वीच अलके आये गुरु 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 अर्जन दे पाच्चा जने क्या सी, तो अडिबानी गुरु नानक दे कसवट्टी ते खरी नी उत्तर दे। ए गुरु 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 विच दर्जनी हो सकते। उन्नो थानी मिली। सो बडिय यहार चनावा रचन वाले सन उन्नानो गुरु ग्रंस्यव दी प्वित्र बानी विच दर्जनी कीता। सदुगुरु पात्ष केंदे गुरु तो बिना जडी है जिदे अंदर आत्मक रुहनियत नहीं। जिदे अंदर आत्मक खेडा नहीं। आत्मक अनांद नहीं। अधि कच्ची बानी कच्ची बानी ओवी कच्चे हाना, हार हार नित कर है रसना, कहया कठू ना जानी, जोकित बोजडे ऐसे काव रूब रचना रचन वाले ने, पात्षा केंदे उँ हार हार हरी वाईगुर परमेशर दा नाम ता मुखतों केंदे ने, पर हिर्दे करके ने केंदे, वाईग धगन दा, दुनियानो मगर लाउन दा वखावा बनाया, वेसे बड़ा नाम जापदे हां, हार हार ने तक कर है रसना, रसना द्वारे तक कहरे ने, जापरे ने, कहया कशू ना जानी पर जो जापरे ने उन्हों नहीं जान दे, उन्हों नहीं जान दे, उधिवल कोई जान नहीं, कोई सुर्थदाट का नहीं, कोई हिर्दे चो नहीं कहरे, सिर्फ केवल रसना द्वारा कहरे रहे हा न, चित जिनका हिर लैया, माया बूलन पेरवाणी, जिन्न दा चित मायाने मोले है, माया दे कारणजरी ठगी वेने, जिन्न दाचित केवल मायानल जुडिया है, माया दे कारणी सारावे खावा कर रहेने, बोलन पैर वानी ओहोरी मूदे विचो जड़ा है बोल दे हनुना दे मूख वचो ओ वायगुरु परमेशर दा नाम सच्चे मनों अंदरो नी लेना करदे। केवल ते केवल वखावा है माया दे कारणे सारा करदे हन। केह नानक सात गुरु बाजो ओर कच्ची बानी। गुरु तो बिना ओर सारी कच्ची बानी है। दुनिया दिया जिन्ने में अगीत ने काव रचना बढ़ियां सी वेख देयां ए सेखनु कदी भी नी सुनने चाहिदे। ए कच्चे हान। मन थड़क दा है इन्नानु सुन करके मान दा टकाओ नहीं बन दा। आत्मक खेडा मन अंदर नहीं आउंदा। इसकर के पाथशकेंदी इन्नानु सेखने ना पढ़ने ना सुनने। गुरु तो बिना होर जिन्नी वियो कच्ची मानी है। गुरु का शाबद रतान है हीरे जित जड़ाओ। गुरु दा शबद रतन है कीमती रतन हीरे जित जड़ाओ जिदे विच परमेशर दे गोण जड़े होएने। हीरे रूप हीरे दी न्याई परमेशर दे जड़े गोण ने ओए शबद दे विच जड़े होए हान। शाबद रतन जेत मान लागा एहो हुआ समाओ। शबद रतन जेत मान लागा एह शबद रूप रतन दे नाल जिनना दा मन लागा एहो हुआ समाओ। ति ए फिर जड़ शबद दे नाल सुरत जड़ जान दी है शबद हिरदे विच वास गया। ति फिर जीव ओदे विच समाओ जान दा है हिरदे विच शबद दा निवास हो जान दा है। साबद सेती मान मिलया सच लाया पाओ। जदो शबद दे नाल मान मेल गया मान शबद नाल जुड़ गया सच लाया पाओ। पाओ तो पाव है प्रेम फिर हिरदे विच प्रेम पैदा हो गया। हिर देविच प्रेम जड़ा शब्द नल प्रीत बन गी शब्द नल प्रेम बन गया। आपे हीरा रतन आपे जेसनों देबुजाए आप कालवर्ख वाहिगुरु परमेशर दा शब्द जड़ा है। जेदे अंदर वाहिगुरु परमेशर दे हीरे रूप गोन जड़े होएने जिसनों देबुजाए वाहिगुरु परमेशर है पर जिन्नानु बुजा देंदे जिना देंदे उही जान सकतेने। जिस्तू जानाए है सोई जन जान है हारगुन सद ही आखव खान है पर जिन्नानु जनों दा ओ जान देहाना। कैहे नानक शब्द रतन है हीरा जित जड़ाओ। पात्षाजी तीसरे नानक सद्गुरु गुरु पात्षाजी भक्षिश करदेने कहे नानक शब्द रतन है। गुरु दा शब्द रतन है हीरे जित जड़ाओ जिड़ा प्रमात्मादे गुनादे नल जड़या है। ए जिड़ा शब्द रतन रूपी शब्द है जिदे बावद गुरु सैवजी ने समझाऊना कीता दसना कीता है। यदे विच्वाय गुरु प्रमेशिर्दे गोन प्रपूर ने परे होयने, गोन जडेने वो हिरेदी न्याई जडे होयने, ऐसे शवदनू हिर्दे दे विच्वसावना करू, ऐसे शवद दे नल प्रीत बनावना करू, ऐसा शवद जुदो गुरु दा हिर्दे विच्वस ज गुरू दे शवद नाल प्रेम बनाऊंदे ए शवद फिर जीवनू माया दे बंदना तो जनम मरन तो मुक्त कर देंदा है। जड़े वेंखने ओं माया दे बंदना तो मुक्त नियो सकदें। इसकरके सची बानी नू गवना करो। कची बानी नू शड़की गुरू दा शवद हिरते विचवत साथ। ताके शवद दे दुवारा असी मुक्त हो जाए, जनम मरन तो मुक्त हो जाए। शवद टें, शब्द जहाज दी नियाईं है, जेवें किसे ने फारण कंट्री जाना होए, वदेश जाना होए, ते उन्हों जहाज दी ठिक्ट लैनी पैंदी है, जहाज ते स्वार होके उसमंदर पार करके जा पाँच दा वदेश दी तरती ते, ऐसी तरह गुरू बानी दा एक एक शब् जड़े जीव शवद नल जुडदेने उशवद रूपी जहाजते सवार होके इस संसार सागरनों पार करके उस वाही गुरु अकाल प्रुक परमेशर दी सची द्रगा दी विच जा पहुँच देने। किरपा करन एपावन गुरुबानी दी विचार साड़ी हिर्दियां में चवास जाए ताके लोग सुखिये प्रलोग सहले हो जावन विसर नहीं दातार अपना नाम दे हो। गुरु गावादन रात नानक चाओए हो। गुरु गावादन रात नानक चाओए हो। गुरु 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 वादन रात नाम दे हो। झाल, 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 झाल